नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल edutuber dev पर। तो दोस्तों, बहुत सारी सरकारी भर्तियां आती है और उन भर्तियों में जो सबसे महत्वपूर्ण जो तथ्य रहता है वो रहता है दोस्तों कट ऑफ का, या यूँ कहें वरीयता सूची, जिसे हम मेरिट भी कह सकते हैं दोस्तों, या फाइनल सिलेक्शन लिस्ट, फिर इसे जो है आप फाइनल लिस्ट कह सकते हो, फिर दोस्तों वेटिंग लिस्ट भी कहते हैं, पिकअप लिस्ट भी कहते हैं, रिजर्व लिस्ट भी कुछ अलग चीज़ें होती। तो इन लिस्ट के बारे में अलग एक किसी वीडियो में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों बात करेंगे रिजर्वेशन सिस्टम के बारे में। तो बहुत सारी आपने जो है सरकारी एग्जाम्स की कट ऑफ वगैरह देखी होंगी, इवन आपने उसमें हिस्सा ना भी लिया है तो भी आपने देखा होगा, लिया है तो डेफिनेटली आपने सबसे ज़्यादा ध्यान उसी पे दिया होगा। और जो इस कट ऑफ के ऊपर वाले अभ्यर्थी होते हैं वो चयनित हो जाते हैं, नीचे वाले नहीं होते, उन्हें वेटिंग लिस्ट का वेट करना पड़ता है या पिकअप लिस्ट का वेट करना पड़ता है। अब दोस्तों ये जो रिजर्वेशन सिस्टम है ये कैसे काम करता है, रिजर्वेशन जो है कितने प्रकार के होते हैं और किस श्रेणी को कितने प्रतिशत रिजर्वेशन है। और कई बार आप देखते हो कि सबसे ज़्यादा जो है जनरल की कट ऑफ रहती है, फिर S C, S T, O B C की इसके बीच में रहती है, E W S, M B C जिसको पहले एस बी सी बोलते हैं सब बीच में रहती है, सबसे कम जो है एस टी की रहती है। इस सब के पीछे क्या रीज़न है? और कई बार ऐसा होता है जब जनरल की कम रहती है, अन्य जो कैटेगरीज है ओ बी सी वगैरह उनकी ज़्यादा रह जाती है, तो इसके पीछे क्या रीज़न है, आज इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। साथ ही दोस्तों बात करेंगे जो अपनी जो कैटेगरीज के अंदर जो एक तरीके से जो उप श्रेणियाँ जो हैं, जिन्हें आप जो है छोटी सी जो कैटेगरी के अंदर श्रेणियों के अंदर जो उप श्रेणी जो आप कह सकते हो, या फिर दोस्तों इसे आप सब कैटेगरी भी कह सकते हो, तो उप श्रेणी या सब कैटेगरीज क्या होती हैं और उनका जो आरक्षण है वो किस प्रकार से है। विशेषकर जैसे अगर आप देखो तो जनरल होता है, जनरल के अंदर बॉयज़ की कैटेगरी है, महिलाओं की है, फिर हम देखें तो वो वुमेन के अंदर भी जो है विडोज़ की है, डाइवोर्सी की भी है। तो ये सब कैसे काम करते हैं और जो कट ऑफ ओरिजिनली जो बनाई जाती है वो इन सब जो है बिंदुओं को ध्यान रख के बनाई जाती है। तो आज इसी के बारे में बात करेंगे। साथ साथ दोस्तों जो Horizontal Reservation है, जिसमें अपने जो दिव्यांग जन है, दिव्यांग भाई बहन है, वो एक्स सर्विसमैन हैं, उसमें दोस्तों स्पोर्ट्स पर्सन है और भी कई सारे अलग अलग उसमें कैटेगरीज होती हैं, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले समझते हैं कि आरक्षण के प्रकार जो होते हैं वो कितने प्रकार होता है आरक्षण। तो वैसे देखिए आरक्षण जो है वो जातिगत भी होता है और आरक्षण जो है उसके अलावा भी कई सारे, जैसे दिव्यांगजन जो है वो जातिगत आरक्षण नहीं है, लेकिन ओरिजिनली वो आते हैं इसके अंतर्गत है। देखिए कैसे वो समझेंगे। और सबसे पहले बात करते हैं आरक्षण की जो है दोस्तों प्रकार कौन कौन से, तो प्रकार है दो दोस्तों, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। अब देखिए हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल को आप अगर सामान्य शब्दों में समझोगे तो ये हॉरिजॉन्टल मतलब क्षैतिज और वर्टिकल मीन्स लंबवत, vertical means up to down या डाउन टू अप आप कह दीजिए वो, और जो है हॉरिजॉन्टल जो होता है वो लेफ्ट टू राइट आप समझ लीजिए है। तो ये इस प्रकार से काम करता है। अभी सामान्य ऐसी चीज़ें दिखती है कि चलो क्षैतिज हो गया, लंबवत हो गया, समझ गए, लेकिन ये ऐसा है नहीं। अब क्यों?
क्योंकि इसमें हर एक कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो अप या डाउन हो सकती है इन जो आरक्षण के जो प्रकार है टाइप ऑफ रिजर्वेशन के कारण। अब देखिए कैसे सबसे पहले समझते हैं Horizontal Reservation क्या है। तो क्षैतिज आरक्षण अब ये होता है जो जिस श्रेणी का है वो उसी श्रेणी में चयनित होगा, ठीक है दोस्तों, तो उसको कहते हैं Horizontal Reservation. अब ऐसे आप नहीं समझ पाओगे तो इसके लिए हम एक छोटी सी कट ऑफ निकालते हैं आर ए एस 2018 की। अभी आर ए एस की मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि राजस्थान का सबसे जो बड़ा एग्जाम होता है मेरे अनुसार, राजस्थान राज्य की मैं बात कर रहा हूँ, इंडिया लेवल की अगर बात करें तो I S, I P S, U P S C जो कंडक्ट करवाती वो है। और इन सबसे बड़ा एग्जाम मैं तो आर्मी वाला समझता हूँ, क्योंकि अपने वो कहते हैं ना जय जवान जय किसान जय विज्ञान, तो अगर जवान है तभी किसान और विज्ञान सुरक्षित है, तभी हम सब बैठ के ये बातें कर पा रहे हैं, यूट्यूब पे वीडियोस बना रहे हैं, बच्चों को पढ़ाने का काम है, शिक्षक हैं, पेमेंट्स लेते हैं, तो ये सारी चीज़ें कब होती हैं। आईएएस भी अगर आईएएस है ना तो वो इस वजह से है कि सैनिक बॉर्डर पे खड़े हैं, तो मैं समझता हूँ सबसे बड़ी जॉब तो वो है। लेकिन फिलहाल राजस्थान राज्य की सबसे बड़ी जो भर्ती परीक्षा है उसके बारे में अगर बात करें, सबसे उच्च स्तरीय अगर हम बात करें, मैं अभ्यर्थियों की संख्या पे नहीं जाऊँगा, तो देखिए उसमें ये नॉन टीएसपी की ये आर एस प्रीलिम्स 2018 की कट ऑफ है, जिसमें आप देख सकते हो general, S C, S T, O B C, M B C सभी तरह की कैटेगरीज हैं। फिर Horizontal Reservation में जो है आप देखिए टॉप थ्री जो है वो अपने दोस्तों दिव्यांगजनों की कैटेगरीज है, और फिर एक्स सर्विसमैन है जो स्पेशल, जो एक्स सर्विसमैन है, और फिर दोस्तों जो स्पोर्ट्स पर्सन है उसके बारे में। तो अब सबसे पहले समझते हैं इसी कट ऑफ के आधार पे कि कैसे हॉरिजॉन्टल और Vertical Reservation जो है वो अलग-अलग होते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो जनरल कैटेगरी है ये आमतौर पर हम ये समझते हैं कि जनरल और अनरिजर्व जो है वो एक है। अब देखिए जनरल का जो मतलब है वो सामान्य है, अनरिजर्व का जो मतलब है कि वो अनारक्षित श्रेणी। अब यूँ देखने सुनने में तो ये सामान्य से लगता है कि चलो एक ही है, बट ये ओरिजिनली एक है नहीं, क्योंकि जनरल जो कैटेगरी है वो आमतौर पे क्या है कि बाकी जो सारे रिजर्वेशन वाली कैटेगरीज है उनके अलावा जो जातियां बच गई हैं, स्वर्ण जातियां जो होती हैं, जो पुराने समय से बहुत अच्छी आर्थिक स्थिति में रही हैं, तो उनको किसी भी कैटेगरी में रिजर्वेशन नहीं है। हालांकि उनमें से अधिकतर जो है वो आर्थिक आधार पे आ गए हैं ई डब्ल्यू एस के अंडर, तो वो एक चीज़ है। लेकिन उसके अतिरिक्त हम देखें तो जनरल कैटेगरी का मतलब ये कि सामान्य श्रेणी। अब अनारक्षित क्या है, अब देखिए अनारक्षित और जनरल यूँ तो देखें तो एक है, बट वो अलग कब हो जाते हैं, देखिए जब बात आती है हॉरिजॉन्टल और Vertical Reservation की। अब देखिए जैसे मैंने बताया Horizontal Reservation का मतलब ये है कि जो जिस कैटेगरी का है उसी कैटेगरी में सेलेक्ट होगा। तो ओबीसी वाला ओबीसी में हो जाएगा, एससी एसटी वाला, एमबीसी वाला, ईडब्ल्यूएस वाला, सब अपनी अपनी कैटेगरी में हो जाएंगे। तो जनरल में कौन होंगे, तो जो बाकी सब कैटेगरीज में नहीं आते वो सारे कहाँ जाएंगे, जनरल में। तो जनरल भी एक तरीके से Horizontal Reservation की हम बात करेंगे तो जनरल कैटेगरी भी एक तरीके से रिजर्व कैटेगरी की तरह काम करती है, जहां जो बाकी सारे कैटेगरीज के अंदर नहीं आने वाले अभ्यर्थी हैं वो सारे किस में सेलेक्ट होंगे, जनरल में सेलेक्ट होंगे। और जब दोस्तों ऐसा होता है तो क्या होता है कि बाकी किसी भी कैटेगरी की जो कट ऑफ है, जो मेरिट है, वो जनरल से हाई जा सकती है। जैसे आप देखिए या जनरल की जो है छिहत्तर प्रति, जो है छिहत्तर अंक, माफ कीजिएगा प्रतिशत नहीं कहूँगा, दो सौ में से छिहत्तर अंक गई है जनरल की कट ऑफ, और ओबीसी की देखिए निन्यानवे गई है, और एमबीसी की जो है बानवे गई है, एससी की देखें तो अड़सठ, एसटी की तिहत्तर। तो देखिए जनरल से एससी एसटी तो कम है, चलो वो हमें सामान्य लगता है कि चलो कम होना चाहिए क्योंकि रिजर्वेशन है, लेकिन ओबीसी जो है और एमबीसी उसकी जो कट ऑफ है वो जनरल से ज़्यादा है। ऐसा क्यों है? जैसे मैंने बताया कि Horizontal Reservation जो होता है, जिसका मतलब ही यही है कि जो जिस कैटेगरी का है वो उस कैटेगरी में ही जो है सेलेक्ट हो जाएगा। मतलब ओबीसी वाला चाहे कितने अंक ले आए वो अनरिजर्व कैटेगरी के टॉप पे नहीं जा सकता, एमबीसी वाला, एससी एसटी वाला, ईडब्ल्यूएस वाला, कोई सी भी कैटेगरी कितने भी अंक ले आओ वो रहेंगे अपनी कैटेगरी में ही, बाहर नहीं जाएंगे। तो अपनी आरक्षित श्रेणी से बाहर नहीं जाना वो होता है क्षैतिज आरक्षण, या यूं कह दीजिए Horizontal Reservation. अब देखिए अगर ये ना हो और इसकी जगह अगर Vertical Reservation होता, मतलब लंबवत आरक्षण होता, तो क्या होता, ये जनरल कैटेगरी नहीं होती, इसकी जगह क्या होता, अनरिजर्व कैटेगरी। अब देखिए फर्क यहीं पे आ जाता, अंतर जो है वो यहीं पे होता है। जब ये जनरल कैटेगरी अनरिजर्व कैटेगरी बन जाती है, जिसका मतलब ये होता है कि यहाँ कोई किसी का रिजर्वेशन नहीं है। जो टॉप के, जैसे सपोज मैं आपको एक एग्जांपल के रूप में बताऊं, अगर 100 सीटें हैं और 100 सीट में से 30 सीट जो है वो किसी भी रिजर्व कैटेगरी में नहीं है, 30 सीट जो है अनरिजर्व्ड है, मतलब उस पर कोई भी अपना हक जमा सकता है। और वर्टिकल आरक्षण के आधार पर अगर कट ऑफ बनाई जाती है तो दोस्तों ऐसे होगा कि जो भी ओबीसी का, एससी का, एसटी का, ईडब्ल्यूएस का, एमबीसी, एसबीसी का, किसी भी कैटेगरी का जो अच्छे अंक वाला अभ्यर्थी है वो ओपन कंपटीशन के हिसाब से सीधा कहाँ आ जाएगा, अनरिजर्व्ड कैटेगरी में आ जाएगा। तो जब भी वर्टिकल आरक्षण होता है तो उसका जो नुकसान होता है वो जो उच्च जाति है, जो या यूँ कहें जो स्वर्ण जाति के जो अभ्यर्थी है उनको इसमें नुकसान होता है कि उनके साथ वो बाकी सारे रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थी भी कंपटीशन करने आ जाते हैं। और जब Horizontal Reservation होता है तो उनमें खाली उनका ही कंपटीशन रहता है और किसी का नहीं रहता। अब देखिए जैसे मैं आपको कई बार बताता भी हूँ, हर एक चीज़ के अपने नुकसान और अपने फ़ायदे होते हैं। तो Horizontal Reservation का जो लाभ है वो यही है कि हर एक श्रेणी को उसका एक अपना अधिकार मिल जाएगा फिक्स्ड, और उसका जो है जैसे जनरल कैटेगरी जिसमें स्वर्ण जाति के बच्चे हैं उनको भी अपना लाभ मिल जाएगा, चलो हमारा भी एक रिजर्वेशन ही है, दिखता नहीं है रिजर्वेशन बट है। और हानि ये है कि यहाँ पर ओपन कंपटीशन नहीं होता, हर एक कैटेगरी के जो है बाहर कोई अभ्यर्थी जा नहीं सकता, जिसका ये सीधा सा मतलब ये होगा कि जो मेहनती अभ्यर्थी वो कितना भी चाहें अपनी कैटेगरी तक ही रह जाएंगे और दूसरी जो कैटेगरी में कम मेहनत वाले अभ्यर्थी वो आ जाएंगे, क्योंकि वो दूसरी कैटेगरी में या यूँ के अनरिजर्व में नहीं जा सकते। और वर्टिकल के लाभ और हानियों की बात करें तो वर्टिकल का लाभ तो ये कि ओपन कंपटीशन रहता है, मतलब ये कि टॉप जो अगर हम बात करें अनरिजर्व कैटेगरी के सपोज तीस या पैंतीस अभ्यर्थियों की, तो उसमें टॉप के 35 या 30 अभ्यर्थी होने वाले हैं, क्योंकि वो बाकी कैटेगरीज के भी वहाँ आ जाते हैं। और जैसे हानि के मैंने बताया तो जो सामान्य श्रेणी के जो स्वर्ण जाति के जो अभ्यर्थी हैं, जो पुराने समय से जैसे मैंने कहा कि अच्छे से उनके आर्थिक स्थिति वाली जातियाँ, तो उनको और अधिक कंपटीशन सहन करना पड़ेगा, जहाँ पर जो है बाकी सारे कैटेगरीज वाले अभ्यर्थी भी इधर आ जाएंगे और नीचे उनका जो पद रह गया अपनी कैटेगरी का तो उसमें फिर वो एक और एक्स्ट्रा पद जुड़ जाएगा। तो ये दोस्तों चीज़ें जो है वो तय करती है कट ऑफ को कि किसकी कितनी जाएगी। आमतौर पे कोई नया अभ्यर्थी वो देखता है तो चलो उसके मन में एक भावना रहती है, एक धारणा रहती है कि जनरल की सबसे ज़्यादा कट ऑफ जाएगी, फिर ओबीसी की रहेगी, फिर एमबीसी की रहेगी, ईडब्ल्यूएस की इसी के आसपास रहेगी और एससी और सबसे कम जो एसटी की रहेगी। बट ऐसा नहीं होता, Horizontal Reservation में विशेषकर ऐसा नहीं होता। अगर Vertical Reservation होता तो डेफिनेटली ऐसा होता, क्योंकि ज़्यादा अंक वाले जो अभ्यर्थी वो ऑटोमेटिक कहाँ चले जाते, अनरिजर्व कैटेगरी में चले जाते। जनरल नहीं होती वर्टिकल में, अनरिजर्व्ड होती है। तो इससे आप दोस्तों समझ गए होंगे कि जैसे ओबीसी की ज़्यादा गई है पिछली आरएस प्रीलिम्स 2018 में, तो इसी कारण से गई है क्योंकि Horizontal Reservation है ओबीसी का, जहां पर वो उसके जो अभ्यर्थी उसी कैटेगरी में रह सकते हैं, जनरल में नहीं जा सकते, और जनरल के तो जनरल में है ही, तो वहाँ पर कंपटीशन ऑटोमेटिकली कम हो गया और इधर हो गया ज़्यादा। और यही अगर Horizontal Reservation जो है दोस्तों है, और अगर Vertical Reservation होता तो क्या होता कि यहाँ वाले अभ्यर्थी चुन के कहाँ चले जाते, अनरिजर्व कैटेगरी में सबसे ऊपर, और यहाँ ओबीसी में जो है ओबीसी वाले तो रहते ही रहते, लेकिन यहाँ के जो अच्छे अभ्यर्थी है टॉप थर्टी या थर्टी फाइव अगर हम सौ सीटों के बेस पे बात करें तो वो कहाँ चले जाते, वो अनरिजर्व कैटेगरी में चले जाते, सबसे ऊपर चले जाते। तो जाहिर सी बात है ओबीसी की अपना आप कम हो जाती, क्योंकि ओबीसी के अच्छे अंकों वाले या एससी एसटी के अच्छे अंकों वाले जो अभ्यर्थी वो कहाँ चले जाते, अनरिजर्व कैटेगरी में सबसे ऊपर चले जाते। तो इससे आप समझ रहे होंगे दोस्तों कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। और बाकी अगर बात करें अलग-अलग कैटेगरीज की, तो किस कैटेगरी के लिए कितना जो है दोस्तों अपने प्रतिशत है कि चलो उस कैटेगरी में उतने प्रतिशत आरक्षण है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पर ईडब्ल्यूएस नहीं दिया हुआ, क्योंकि पिछली बार जब एग्जाम हुआ तो उस टाइम ईडब्ल्यूएस कैटेगरी जनरेट ही नहीं हुई थी। फिर केंद्र सरकार ने इसको जनरेट किया टेन परसेंट आरक्षण के बेस में, जिसमें अलग-अलग शर्तें होती है कि आपकी आर्थिक जो स्थिति है वो ऐसी होनी चाहिए, मतलब कि इनकम इतनी होनी चाहिए, आपके पास ज़मीन प्लॉट वगैरह सब वो अलग-अलग मापदंड रहते हैं अलग-अलग राज्यों के। तो दोस्तों बात करें एससी कैटेगरी की, सबसे पहले एससी कैटेगरी की फुल फॉर्म वगैरह सब आपको पता है, अनुसूचित जाति, शेड्यूल कास्ट जिसको बोलते हैं। तो एससी कैटेगरी को जो है वो 16% आरक्षण प्राप्त है। That means कि अगर 100 सीटें होती है तो 100 में से 16 सीटें किसकी होंगी, एससी कैटेगरी के अभ्यर्थियों की होंगी। फिर बात करें दोस्तों एसटी की, तो एसटी जो है दोस्तों अनुसूचित जनजाति, शेड्यूल्ड ट्राइब्स जिनको बोलते हैं दोस्तों अपने इंग्लिश में, तो उसकी कितना रिजर्वेशन है, उनको कितना रिजर्वेशन है। तो दोस्तों एसटी को जो रिजर्वेशन है वो है दोस्तों 12%, तो मतलब 100 में से 12 सीटें इनकी होंगी। फिर बात करते हैं दोस्तों ओबीसी की, ओबीसी मतलब अदर बैकवर्ड क्लास, तो अन्य पिछड़ा वर्ग। अब देखिए एक और भी है एमबीसी और एसबीसी, तो ये भी देख लीजिए। एमबीसी का मतलब है मोस्ट बैकवर्ड जो है क्लास, तो अन्य पिछड़ा वर्ग तो ओबीसी, और मोस्ट बैकवर्ड क्लास मतलब जो है सबसे ज़्यादा अधिक रूप से पिछड़ा वर्ग या सर्वाधिक जो है पिछड़ा वर्ग जो है वो दोस्तों है मोस्ट बैकवर्ड क्लास। अब बात करें जो है एसबीसी क्या है, तो एमबीसी का ही पुराना नाम एसबीसी है, जो स्पेशल बैकवर्ड कास्ट जिनको बोलते थे कि विशेष रूप से जो पिछड़ा वर्ग है उसको एसबीसी कहा जाता था। तो ये सारी फुल फॉर्म्स हो गई। अब इसमें भी देखिए कि नीचे अगर आप देखोगे तो Horizontal Reservation में टॉप थ्री जो कैटेगरी है B L slash V एच I और एल डी, तो ये तीनों दिव्यांगजनों की श्रेणियां हैं और इसके लिए मैंने अलग से दिव्यांगजनों के ऊपर एक वीडियो बना रखा है, आप चाहोगे तो उसका लिंक भी मैं अवेलेबल करा दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ जाके आप देख सकते हो। और वहाँ का जो पूरा सिस्टम है दिव्यांगजनों का कि किस जो है शॉर्ट फॉर्म की क्या फुल फॉर्म वगैरह है, तो वो सारी आप समझ पाओगे। अब बात करें ई एक्स का मतलब क्या होता है, ई एक्स का मतलब है एक्स सर्विसमैन, जो पूर्व सैनिक होते हैं। अब ये भी कई बार बच्चे जो नए नए होते हैं प्रश्न करते हैं कि सर पूर्व सैनिकों को ही रिजर्वेशन है हर एक नौकरी में, बाकी जो नौकरियां उनके लिए क्यों नहीं है? क्योंकि इसके पीछे रीज़न ये है कि बाकी जो नौकरियां हैं उनकी सेवानिवृत्ति यानी कि रिटायरमेंट की जो एज है वो 60, 62, 65, 58 ऐसी होती है। तो मतलब ऑलमोस्ट वो अपनी एज के बिल्कुल पीक पे होते हैं, पीक से भी आगे बढ़ चुके होते हैं, तब जो है उनका रिटायरमेंट होता है जब वो बुज़ुर्ग हो जाते हैं। लेकिन फ़ौजियों का ऐसा नहीं है, क्योंकि मेरे पिताजी भी आर्मी में रहे हैं तो थोड़ा सा मुझे पता है। फ़ौजियों के जब वो कहते हैं ना कि वो अधेड़ अवस्था जब उनकी आ जाती है, जब वो युवा होते हैं 20 साल के भर्ती हो जाते हैं, जब 15-20 साल उनकी सर्विस रहती है तो 40 ईयर्स के आसपास वो रिटायर हो जाते हैं। तो अगले 20 साल उनके बच गए, अब वो कहाँ जाएंगे? तो इसके लिए हर एक जो नौकरी होती है उसके अंदर जो है रिजर्वेशन होता है, आरक्षण होता है आर्मी पर्सन का। अब आर्मी पर्सन का जो है रिजर्वेशन कितना है दोस्तों, तो आर्मी पर्सन को जो है वो साढ़े बारह फीसदी आरक्षण है। हालांकि थोड़ा सा राज्यों के ऊपर भी है कि वो एक दो आध प्रतिशत इसको कम ज़्यादा भी कर देती है। मोस्टली अभी ये करती तो नहीं है, बट कई बार सीट्स ही ऐसी होती है कि एक आधी सीट इधर उधर हो जाए तो वो फिर प्रतिशत भी बदल जाते हैं। अब कई बार ये भी प्रश्न पूछे जाते हैं सर वुमेन्स का कितना आरक्षण है, तो तीस प्रतिशत, यूं तो तैंतीस फीसदी कहते हैं बट प्रैक्टिकली उसको तीस प्रतिशत रखा गया है। अब देखिए इसके अलावा एक और कैटेगरी आप देख सकते हो एसपी। अब एसपी क्या है, स्पोर्ट्स पर्सन जो होते हैं, जो खिलाड़ी होते हैं राज्य स्तर, राष्ट्रीय स्तर या अंतर्राष्ट्रीय स्तर के, तो उनको भी आरक्षण है, दो फीसदी आरक्षण है उनको। अब इनके अलावा देखिए एनजीई क्या है। अब एनजीई दोस्तों होते हैं नॉन गजेटेड एम्प्लॉयज़, मतलब एक तो होते हैं राजपत्रित अधिकारी जो गजेटेड एम्प्लॉयज़ होते हैं, कर्मचारी होते हैं वो भी, लेकिन वो राजपत्रित होते हैं उच्च स्तर के, तो उनको नहीं आरक्षण मिलता। लेकिन उनके नीचे वाले जो पद हैं जो अराजपत्रित हैं या राजपत्रित नहीं है, नॉन गजेटेड एम्प्लॉयज़ है, तो उनको जो है ये सुविधा मिलती है यहाँ पर आरक्षण की। अब इसके अलावा डीसी देखोगे आप, तो डीसी देखिए दोस्तों क्या है, डीसी का मतलब है डिमोडिफाइड जो है कम्युनिटीज़, यानी कि अस्वीकृत समुदाय। हालांकि मोस्टली ये कैटेगरीज कहीं पे नहीं होती, बट कहीं कहीं पे इसका थोड़ा सा विवरण होता है। तो ये सारी फुल फॉर्म्स हैं, तो कभी भी आप कट कट ऑफ वगैरह देखो, अगर आप वरीयता सूची देखो तो डीसी का फुल फॉर्म जो है डीनोटिफाइड कम्युनिटीज़ है, और N G S P E X का वगैरह मैंने सारा आपको बता दिया। अब इससे आगे बढ़े दोस्तों, तो देखिए किस श्रेणी को कितना आरक्षण, तो मैंने जैसा आपको बताया कि एस सी को सोलह, एस टी को बारह, ओ बी सी को इक्कीस, एम बी सी को पाँच फीसदी है, और एमबीसी जिसका पहला पुराना नाम जो है एसबीसी भी था, और ईडब्ल्यूएस को दस, और टोटल चौंसठ परसेंट आरक्षण है। अब देखिए चौंसठ परसेंट आरक्षण रह गया, तो फिर जनरल के पास कितने बचे, छत्तीस परसेंट। अब जनरल भी जैसे मैंने बताया कि अगर Horizontal Reservation के बेस पे कट ऑफ बनी तो जनरल भी एक जो है रिजर्व कैटेगरी की तरह काम करेगी, जहां उसके छत्तीस फीसदी जो है अभ्यर्थी रहेंगे स्वर्ण जाति वाले।
और अगर जो है इस बेस पे कट ऑफ नहीं बनती, मतलब हॉरिजॉन्टल पे नहीं वर्टिकल पे बनती है कट ऑफ, तो फिर क्या होगा कि छत्तीस फीसदी में कुछ और अभ्यर्थी ऐड हो जाएंगे। कौन से? S C, S T, O B C, M B C, E W S वाले। तो जाहिर सी बात है कि अगर Vertical Reservation बनता है तो ठीक है, बहुत अच्छे वाले अभ्यर्थी जो है वो अनरिजर्व कैटेगरी में आएंगे, लेकिन वहीं स्वर्ण जाति वाले जो अभ्यर्थी हैं उनको थोड़ा सा नुकसान हो जाएगा कि उनका कंपटीशन जो है वो हर एक कैटेगरी से हो जाएगा। अब दोस्तों आगे बढ़े तो देखिए श्रेणीवार आरक्षण और पद की, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल के रूप में बताया कि सौ अगर रिक्तियां हैं तो क्या होगा कि जनरल में चौबीस और वुमेन्स की बारह। अब देखिए यहाँ पर एक जो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है दोस्तों, वो प्रश्न ये है कि जो वुमेन कैटेगरी है उसको जैसे मैंने बताया कि तीस फीसदी आरक्षण है, तो देखिए चौबीस और बारह हो गए छत्तीस, तो छत्तीस फीसदी पद थे अपने जनरल या अनरिजर्व के, तो उसमें से चौबीस हो गए अपने मेंस के और बारह हो गए वुमेन्स के। तो जैसे मैंने कहा एक तिहाई वाला सिस्टम है तो एक तिहाई हो गया। ठीक है दोस्तों, अब इसमें क्या है कि जैसे विडो और डाइवोर्सी वाला जो सिस्टम है वो कैसे काम करता है, इस संबंध में काफ़ी सारे क्वेश्चंस भी थे और मैं पिछले दो तीन दिन से प्रयास भी कर रहा था कब ये Video लेकर आऊँ, कब ये चीज़ें समझाऊँ। अब देखिए दोस्तों ऐसा है, मोस्टली आप जब विज्ञप्ति देखते हो तो उसमें ये चीज़ें क्लियर की हुई मिल भी जाती हैं आपको, तो ऐसा कुछ अलग से मैं नहीं बता रहा, लेकिन कुछ एक महत्वपूर्ण बातें इसमें ज़रूर है। देखिए जैसे जो पुरुष हैं उनको तो अब डाइवोर्सी और विडो वाला ये सारी चीज़ें तो मिलती नहीं, हालांकि विधवा का जो विपरीत शब्द है वो विदुर है, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है। और तलाक तो पुरुष को भी मिलता है, महिला दे सकती है, बराबरी का नाता है आज के समय में, लेकिन अमूमन ऐसा नहीं होता क्योंकि उनके पास और सारे ऑप्शंस रहते हैं, तो उनको फुल ऑन फाइट करना पड़ेगा जनरल पे। अब वुमेन की दो और कैटेगरी, एक तो सामान्य जो वुमेन है जिसमें विवाहित या अविवाहित आती है, मतलब जिनकी शादी नहीं हुई बच्चियों की और जिनकी शादी हो चुकी है तो वो आती है। अब विडो में वो आती है जो विधवा होती है, मतलब कि जिनके पति की मृत्यु हो चुकी होती है, और डाइवोर्सी जिनके पति ने उनको तलाक दे दिया होता है, यूँ के परित्यक्ता आप इसको कह सकते हो। अब देखिए इनका निर्धारण कैसे होता है। अब नॉर्मली तो ये जो अभी मैंने सारी चीज़ें बताई, मोस्टली बहुत सारे यूट्यूबर्स बोल देते हैं कि ऐसे वैसे चीज़ें हैं, बट यहाँ पर एक गहनता वाली बात है जो आमतौर पे कोई यूट्यूबर नहीं करता, क्योंकि बाकी सारे यूट्यूबर जो है वो व्यूज़ वगैरह के लिए काम करते हैं, तो अपना ऐसा नहीं है। नॉर्मल जानकारियाँ बिल्कुल देनी है आपको ऑथेंटिक, तो अपना व्यूज़ का वो सिस्टम नहीं है कि चलो बस ऐसी ऐसी बातें करें। देखिए दोस्तों अब जैसे बारह इसमें आप जनरल की देख सकते हो, बारह वुमेन्स की सीटें हैं, टोटल छत्तीस है, छियासठ परसेंट पुरुषों के लिए, तैंतीस परसेंट या तीस परसेंट आप कह दीजिए महिलाओं के लिए, तो बारह सीटें हैं वुमेन्स की। अब इसमें विडो और डाइवोर्सी की कैसे तय होता है, तो देखिए तो टोटल महिलाओं की जितनी सीटें हैं, जैसे आप देखिए यहाँ पर जैसे ओबीसी और एससी का आप देख लीजिए, सभी कैटेगरी का देख लीजिए ज़रा, तो ये सारी कैटेगरीज आपके सामने, तो आप आसानी समझ पाओगे अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग। देखिए जैसे ओबीसी आप देख सकते हो चौदह सात, तो मैंने बिल्कुल जैसे आपको बताया छियासठ परसेंट पुरुषों के लिए, तैंतीस परसेंट या तीस परसेंट कह दीजिए महिलाओं के लिए। तो देखिए एससी का, एससी में टोटल कितना एससी को आरक्षण है, एससी को आरक्षण है सोलह परसेंट, तो सोलह परसेंट का सीधा सा सौ सीटें हैं, तो सोलह परसेंट का कितना हो गया, सोलह सीटें हो गई। ग्यारह सीटें पुरुषों के लिए, पाँच सीटें जो है महिलाओं के लिए। ठीक है दोस्तों, अब इसमें ऐसा है कि ये पांच जो सीटें हैं वो महिलाओं के लिए है। अब नियम ये बनता है, अब ये इस नियम का जो है वो ऑथेंटिक एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी है, वो भी मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा, तो उसके माध्यम से आप देख पाओगे, समझ पाओगे कि ये चीज़ें जो है वो काम कैसे करती है। थोड़ा सा लंबा चौड़ा नोटिफिकेशन है, ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। तो पूरा मैंने एक दिन लगाया तब ये सारी चीज़ें समझी। अब देखिए ज़रा कि जो वुमेंस की पाँच सीटें हैं एससी कैटेगरी, मतलब कि अनुसूचित जाति की, तो उन पांच में से विडो और डाइवोर्सी को कैसे तय करते हैं। तो इसके लिए क्या है कि जो वुमेन्स की जितनी सीटें हैं उसका एक तिहाई भाग, तो वुमेन्स की कितनी सीटें हैं एससी में, पांच सीटें हैं। अब पांच सीटों का आप एक तिहाई निकालने जाओगे तो अगर सपोज दस सीटें होती तो दस में से तीन, पाँच है तो फिर डेढ़, अगर डेढ़ तो नहीं कर सकते तो एक कर लीजिए या दो कर लीजिए, तो हम इसको एक मानते हैं। तो देखिए एक विडो को दे दी गई। अब देखिए जैसे वुमेन्स की जो टोटल सीट्स हैं उसमें से जो है तीन भाग तो चलो कर दिए। जैसे जनरल की अगर हम बात करें तो बारह सीटें हैं और मतलब महिलाओं की, तो बारह में से जो है तीन भाग किए, मतलब कि दो भाग एक तरफ रख ली, एक भाग एक तरफ, तो एक बटा तीन किया, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो है चार चार सीटों के तीन भाग हो गए। अब क्या हुआ कि एक बटा तीन सीटें जो है कहाँ जाएंगी, विडो और डाइवोर्स यानी कि विधवा और परित्यक्ता श्रेणी के लिए। तो बारह में से जो है आठ रह गई किसके पास, वुमेन्स के पास रहेगी, नॉर्मल जो विवाहित है अविवाहित है। ठीक है दोस्तों, अब जो पीछे चार सीटें बट गई उनका बंटवारा ऐसे होता है, एट्टी ट्वेंटी का रेशियो रहता है इसमें। मतलब ये है कि वुमेन कैटेगरी की एक बटा तीन सीट है उसको अलग करोगे, अलग करने के बाद उसकी जो है एट्टी परसेंट सीट्स किसको दी जाएंगी, विडो को दी जाएंगी, विधवा को दी जाएंगी, और ट्वेंटी परसेंट सीट जो है वो किसको दी जाएंगी, डाइवोर्सी को दी जाएगी। तो यहाँ पर सीटें कितनी है, बारह, बारह के एक तिहाई कितना हुआ चार, और चार का अगर हम जो है एक तरीके से हम एटी और ट्वेंटी का रेशियो निकालें तो तीन और एक होता है। अगर यही दस होता तो क्या होता कि आठ सीटें विडो को मिलती, डाइवोर्सी को दो सीटें मिलती। अगर दस के बेस पे अगर हम बात करें तो सोचिए कि वुमेन की कितनी सीट है, वुमेन की सीट है तीस, तो तीस का तीन अगर हम भाग करते हैं, दो एक तरफ रख लेते हैं, एक एक तरफ रखते हैं, तो क्या हुआ कि जो है दस में से बीस सीटें जो है वो नॉर्मल जो विवाहित या अविवाहित श्रेणी है, सामान्य वुमेन जिनको बोलते हैं, उनकी रह गई। दस सीटें जो है किसकी तरफ चली गई, डाइवोर्सी और विडो की तरफ चली गई। तो जैसे यहाँ पर एटी ट्वेंटी का रेशियो कैसे काम करेगा, देखिए कि दस में से आठ सीटें जो है किसको मिलेगी, विडो विधवा श्रेणी की महिलाओं को, और बीस सीटें जो है, माफ़ कीजिएगा दो सीटें दस में से आठ सीटें विडो विधवा कैटेगरी की महिलाओं को मिलेंगी, और दो सीटें जो है वो डाइवोर्सी या यूं कहें परित्यक्ता तलाकशुदा महिलाओं को मिलेंगी। तो ये ऐसे सारा ये प्रोसेस वर्क करता है कि जनरल किस सबसे बड़े बड़े जो टोटल कितनी सीटें उसमें से फिर जो है जातिगत आधार पर कितनी सीटें बंटी, फिर उसमें से पुरुषों को कितनी, महिलाओं को कितने, उसमें भी जो बड़ा क्वेश्चन रहता है वो ये है कि विडो डाइवोर्सी को कैसे सीटें वितरित होती है। अब इसमें यह भी प्रश्न आता है कि कई बार अगर सपोज डाइवोर्सी या विडो की कोई कैटेगरी की महिला नहीं है तो फिर क्या होगा। तो देखिए आपने इसमें एक और प्रश्न भी रहता है कि डाइवोर्सी की सीटें हमेशा कम की होती है, जैसे मैंने कहा वो बहुत ही कम। देखिए एक तो टोटल सीटें उसमें से जो है एक तिहाई भाग महिलाओं का, और उसके भी एक तिहाई भाग में जो है विडो डाइवोर्सी दोनों है, उसके भी बीस परसेंट, एक तिहाई का एक तिहाई का भी बीस परसेंट जो है डाइवोर्सी है। इसीलिए डाइवोर्सी में जो है बहुत ही कम सीटें होती है। हाँ ठीक है, रीट की तरफ बहुत हज़ारों सीटें हो गई, चलो तीस पैंतीस चालीस हज़ार है तो फिर डाइवोर्सी के हिस्से में भी काफ़ी सीटें आ सकती है। लेकिन अगर छोटी भर्ती है, हज़ार ही पद है, तो मोस्टली आप देख लीजिए अपने कॉलेज लेक्चरर का नोटिफिकेशन या आर एस प्रीलिम्स का नोटिफिकेशन जो है देख लीजिए आप, टोटल ऑल ओवर जो आर एस का 2021 का नोटिफिकेशन है, उसमें डाइवोर्सी में आपको एक आध सीट ही बड़ी मुश्किल से मिलेगी, क्योंकि सीटें पहले ही बहुत कम है, हज़ार से कम है। फिर उसमें भाग हो गए महिलाओं के, महिलाओं में भी जो है एक बटा तीन भाग और होते हैं, और उसमें भी उस एक बटा तीन का बीस प्रतिशत ही मिलता है डाइवोर्सी को। तो इसलिए विडो डाइवोर्सी में सीटें कम होती है, सबसे कम डाइवोर्सी में होती है। और फिर जब ऐसे होता है कि चलो एक अभ्यर्थी नहीं है डाइवोर्सी की कोई महिला, तो फिर इसका रिजर्व जो है रिवर्स में चलता है सारा सब कुछ, कि डाइवोर्सी की नहीं है तो फिर विडो को वो सीट दो, विडो को नहीं है तो किसी महिला को दो। अब इसमें भी जैसे S C S T categories होती है उसमें ये रूल होता है। और अगर तीन साल के अंदर दोस्तों भर्ती आ गई तो अगली भर्ती में जोड़ते हैं, और अगर भर्ती नहीं आती है इस दौरान जो है मैंने अभी बताया उसका थोड़ा सा जो है रिवर्स लीजिएगा आप, कि अगर तीन साल में भर्ती आ जाती है तो चलो उनके पद उनको ही दिए जाएंगे, और अगर नहीं आती है तो उन पर क्या किया जाता है कि जनरल कैटेगरी के जो अभ्यर्थी है, सामान्य या अनारक्षित श्रेणी के या किसी और श्रेणी के, उनको भी जो है इसमें चुना जा सकता है। मोस्टली कोई रिजर्व कैटेगरी है तो रिजर्व के बदले रिजर्व कभी नहीं चुना जाता, रिजर्व के बदले हमेशा जनरल या अनरिजर्व ही चुना जाता है। तो ये थोड़ा सा इसमें ध्यान रखने वाली चीज़ें हैं। और यही पूरी मैं समझता हूँ कि कहानी आरक्षण की। और अब आप समझ गए होंगे कि पदों का वितरण कैसे होता है।